हिम मंदल रिमोर्ट सेंसिंग प्रणाली में एक बड़ी भूमिक अनिभाता है रिमोर्ट सेंसिंग हमें इसकी प्राक्रतिक बादाओं से परे देखने की अनुमती देता है आजकल वैग्यानिक्या समझने के लिए बहुत सावदानी से हिम मंदल का अधियान कर रहे हैं कि जलवायों परिवर्तन जमे हुए पानी के पिगलने को कितना प्रभावित करता है या मानव जादी की तुल्ला में एक बहुत गंभीर समस्या है क्योंकि कई मानव जीवन और पारिस्थिति की तंत्र खत्रे में हैं चरम परियावरणिया, स्थितियों, सुदूर्था के कारण रिमोर्ट सेंसिंग ठंडे छेत्रों की खोज के लिए एक अनूठा उपकरण है रिमोर्ट सेंसर्स के साथ हिम मंदल का अधियान करके हम उपयोगी जानकारी प्राप कर सकते हैं जैसे विस्थापन और हिमनत की घनत्व हिमनत प्रत्वी के जलवायू परिवर्टन के सबसे समवेदन शिल संकेत को में से एक है क्योंकि उनके पास बैश्विक परियावरण प्राणाली के अंदर एक विशिष्ट स्थाई करण प्रकार्यत्मक है इसका मतलब यह है कि किसी भी छोटे बदलाव से फर्क पड़ता है उदारण के लिए तैर्टी हुई बर्फ की केविंग करने की प्रक्रिया में पिसी हुई बर्फ का काफी अतिरिक्त स्त्राव होता है जितना अधिक गनत्व होता है उतना ही समुद्र कस्तर बर जाता है जमे हुए समुद्र की सगनता समत्री बर्फ आम तोर पर आसपास के महा सागर की तुलना में अधिक उर्जा उत्सरजित करती है जिससे विनी योजित सैंसिस के साथ दोनों के बीच अंतर करना आसान हो जाता है बर्फ का आवरण और बर्फ के पाने का समुतूल्यता जबके वैश्विक जलवायू प्रणाली में बर्फ का आवरण एक बहत्व पूर्ड पैरामीटर है जो सतर से परावर्तित प्रकाश पर इसके प्रभाव के कारण है बर्फ के पाने का समुतूल्यता एक मात्रात्मक परिवर्तन छीलता है जिसे अधिकांच हाइटरलोजिकल मॉडल को आवशक्ता होती है हम उन्हें उन्नत प्रणालियों से माप सकते हैं समुत्री बर्फ छेतर की मोटाई रडार्स और लीडार्स पृत्वी की और स्पंदित, रेडियो या प्रकाश संकेतों को बेचते हैं और सेंसर के वापस लोटने में लगने वाले समय को मापते हैं वापसी का समय ये निर्धारित करता है कि परावर तक सता तक सेंसिस कितनी दूरी पर हैं एक संदर्प के रूप में समुद्र की सतर के साथ समुद्री बर्फ की सतर की उचाई निर्धारित की जा सकती है जिसका उपियोग वे ज्यानिक समूद्र की बर्फ की कुल मोटाई की गणना करने के लिए करते हैं यदि हमें पता है कि पतली समूद्री बर्फ की सतर कहा है तो हम बर्फ से ठके छेतरों के माधियम से जहाजों को मार्क कर सकते हैं जैसा कि हमने कहा हमारी बदलती चलवायो को समझने के लिए हिम मंडल अतियंत महत्वपूर्ण है। स्पष्टी करण सरल है। जब सोर किरणे हिम और बर्व से टकराती हैं, तो इसका लगबग 90 प्रतिशत भाग वापस अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाता है। जैसे जैसे अधिक हिम और बर्व पिगलती जाती है, वैसे वैसे समुद्र और जमी जो नीचे थे उजागर हो जाते हैं। यह अवशोशत उर्जा फिर वायो मंदल में गर्मी के रूप में उचसर्जित हो जाती है। अगले कुछ दश्कों में गर्मियों के दोरान आक्टिक महासागर में और कोई समुद्री बर्फ नहीं बची रह सकती है।